हेलो दोस्तों तो कैसे हैं आप लोग? उम्मीद करते हैं आप लोग बहुत ही अच्छे होंगे। वेलकम है आप सभी का हमारे इंडस्ट्री ब्लॉग्स में। तो गाइस, आज के पाँच से सात मिनट के video में हम आप लोगों को पंद्रह ऐसे जानकारियाँ देने वाले जिसके बारे में शायद आपको जानकारी ना हो। तो चलो गाइस, टाइम ज़्यादा हम अपना जो है सो वेस्ट नहीं करते हैं और video को शुरू करते हैं। video शुरू करने से पहले गाइस, अगर आप लोग हमारे इस चैनल पर नए हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर ले और बेल आइकन को ज़रूर दबा दे ताकि नए video जो भी आए इसका नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिले। तो गाइस, आज जो हम video बनाने जा रहे हैं ये video है सिर्फ और सिर्फ स्टूडेंट्स के लिए। तो गाइस, इस video में हम आपको बताने वाले हैं कि भीमराव अंबेडकर के बारे में। तो गाइस, चलिए हम video को शुरू करते हैं। सबसे पहला प्रश्न है आपके लिए, डॉक्टर अंबेडकर का जन्म कब हुआ था? तो गाइस, अगर आपको पता है इसका आंसर तो आप कमेंट्स बॉक्स में दे सकते हैं हमें, अगर नहीं है तो नेक्स्ट में हम आपको ज़रूर देंगे। तो गाइस, यहाँ देखिए, डॉक्टर अंबेडकर का जन्म 14 अप्रैल अट्ठारह सौ इक्यानवे को हुआ था। तो गाइस, ये क्वेश्चन आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट है, नोट कर लें। दूसरा क्वेश्चन है आपके लिए, डॉक्टर अंबेडकर का जन्म कहाँ हुआ था? तो गाइस, अगर आपको इसका आंसर पता है तो आप कमेंट सेशन में हमें ज़रूर बता सकते हैं, नहीं तो आप थोड़ी देर वेट कर ले, आपको जो है सो इसका आंसर मिल जाएगा। तो गाइस, दूसरा क्वेश्चन आपके लिए, डॉक्टर अंबेडकर का जन्म कहाँ हुआ था? इसका मध्य प्रदेश इंदौर के महू छावनी में हुआ था। तो गाइस, ये भी आप नोट कर ले, ये भी आपके लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट है। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, डॉक्टर अंबेडकर के पिता का नाम क्या था? गाइस, वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये आप सबके लिए, तो ये क्वेश्चन ज़रूर आप नोट करें, इसका आंसर नेक्स्ट में है। तो देख ले गाइस, आंसर आ चुका है। इसका उत्तर है रामजी मुलाजी सकपाल। डॉक्टर अंबेडकर साहब के पिता का नाम था रामजी मुलाजी सकपाल। और गाइस, नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, डॉक्टर अंबेडकर की माता का नाम क्या था? तो गाइस, अगर आपको इनके माता जी का नाम पता है तो आप हमें ज़रूर बता सकते हैं, अगर नहीं तो नेक्स्ट में हम आपको ज़रूर बता देंगे। तो गाइस, इनके माता जी का नाम था भीमाबाई। डॉक्टर भीमराव अंबेडकर की माता का नाम था भीमाबाई। गाइस, ये सब पॉइंट्स जो होते हैं ये आप लोगों के लिए काफ़ी ज़्यादा इम्पोर्टेंट है। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, डॉक्टर अंबेडकर के पिता का पिता क्या करते थे? गाइस, ये आपको क्या पता है कि अंबेडकर साहब के पिताजी क्या करते थे? अगर नहीं पता है तो हम आपको बता देंगे। गाइस, डॉक्टर अंबेडकर के पिताजी जो हैं वो सेना में सूबेदार थे। सूबेदार तो आप लोग जानते ही होंगे गाइस, ये आप नोट कर लें, आप लोगों के लिए बहुत ही इम्पोर्टेंट है ये। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, डॉक्टर अंबेडकर की माता का देहांत कब हुआ था? ये शायद आप लोग को पता होगा, अगर नहीं होगा तो कोई बात नहीं है, हम बता देंगे आप लोग को। अगर पता है तो कमेंट में ज़रूर बता दें। तो गाइस देखें, डॉक्टर अंबेडकर की माता जी का देहांत जो है वो अट्ठारह सौ छियानवे में हुआ था।
गैस ये सब चीज़ जो है सो नोट करने वाली चीज़ है और ये छोटे छोटे चीज़ जो है सो आपको काफ़ी आगे ले जा सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, डॉक्टर अंबेडकर की माता के देहांत के वक्त उनकी आयु क्या थी? यानी कि उनकी उम्र जो है, उनकी माता जी जब डेथ किए थे तब उनका उम्र क्या था? तो गाइस ये भी जो है इम्पोर्टेंट ही है, आप जो है सो नोट कर ले। इनका उम्र मात्र पाँच वर्ष था। जब उनके माता जी एक्सपायर किए थे तब उनका उम्र सिर्फ और सिर्फ पाँच वर्ष थे, यानी कि छोटा सा एक बच्चे थे वो। गाइस नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, डॉक्टर अंबेडकर किस जाति से थे? ये ज़्यादा ध्यान देने वाली चीज़ है, इस video पे आप ध्यान दें, आप काफ़ी आगे बढ़ सकते हैं इस video से। तो गाइस देखिए क्वेश्चन क्या है, डॉक्टर अंबेडकर किस जाति से थे? तो गाइस यहाँ पे आप देख सकते हैं महार जाति। आप लोग तो समझ ही सकते हैं ये महार जाति क्या होती है। हमारे जो डॉक्टर भीमराव अंबेडकर साहब थे ये महार जाति से थे और ये काफ़ी अच्छे बंदे थे, आप लोग इनके बारे में काफ़ी सुना होगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, महार जाति को कैसा माना जाता था उस समय में? मान लिया जाए जिस समय में हमारे स्टेट में उतना ये नहीं था, उस समय में महार जाति को किस रूप में देखा जाता था, कैसे माना जाता था, ये आप देख सकते हैं। मछूत यानी कि निम्न वर्ग में, सबसे निचले वर्ग जो होते हैं उसमें माना जाता था। ये महार जाति को जो है सो अछूत या फिर निम्न वर्ग में देखा जाता था। तो वैसे नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, डॉक्टर अंबेडकर को स्कूल में कहाँ बिठाया जाता था? वैसे आप लोग भी स्कूल में जाते हैं तो अभी देखते होंगे कि कैसे किस तरह से पढ़ाई होता है, पहले की पढ़ाई कैसे होती थी, ये देख सकते हैं आप। डॉक्टर अंबेडकर साहब को क्लास के बाहर बैठाया जाता था, ये आपका उत्तर है क्लास के बाहर। तो गैस इन सब चीज़ों को छोटी छोटी चीज़ है, आप लोग के लाइफ में ये चीज़ बहुत ही इंपॉर्टेंट हो सकती है। तो गैस नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, तो यहाँ पे देख लिए, डॉक्टर अंबेडकर को स्कूल में पानी कैसे पिलाया जाता था? गैस देख लें पानी उनको कैसे पिलाया जाता था। उत्तर में है आपका, ऊंची जाति का व्यक्ति ऊंचाई से पानी उनके हाथों पर डालता था। गैस देख सकते हैं कि जब वो पढ़ाई करते थे उनसे ऊंची जाति का लोग किस तरह से पेश आते थे। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, बाबा साहब का विवाह कब और किससे हुआ? यानी कि भीमराव अंबेडकर का विवाह कब और किससे हुआ था? तो गाइस शायद इसके बारे में आप लोगों के पास जानकारी हो सकती है, क्योंकि ये जगह जगह पढ़ाया जाता है। अगर नहीं है जानकारी तो हम आपको बता देते हैं। डॉक्टर भीमराव अंबेडकर का मतलब इनका जो विवाह है उन्नीस सौ छः में हुआ था और रामबाई के साथ हुआ था, रमाबाई के साथ। तो गाइस और नेक्स्ट क्वेश्चन है आपके सामने, बाबा साहब ने मैट्रिक परीक्षा कब पास की? तो गाइस ये भी आप लोग देख लें, हमारे जो बाबा साहब हैं यानी कि भीमराव अंबेडकर, ये 1907 में अपनी मैट्रिक की परीक्षा पास की थी।
और आपके सामने नेक्स्ट क्वेश्चन आने वाले हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन जो है आपका, डॉक्टर अंबेडकर के बम्बई विश्वविद्यालय में प्रवेश लेने से क्या हुआ? गाइस देख सकते हैं कि बम्बई विश्वविद्यालय में प्रवेश लेने से क्या हुआ था इनके साथ। तो वेट करें, आ गया है आपका उत्तर। बम्बई विश्वविद्यालय में प्रवेश करने से भारत में कॉलेज में प्रवेश लेने वाले पहले अस्पृश्य बन गए। अस्पृश्य का मतलब आप लोग समझ सकते हैं कि अस्पृश्य क्या होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, गायकवाड़ के महाराज ने डॉक्टर अंबेडकर को पढ़ने कहाँ भेजा? गाइस देख सकते हैं इनको पढ़ने के लिए जो है सो इनका महाराज जो है सो कहाँ भेजा था। नेक्स्ट क्वेश्चन में आप, नेक्स्ट में आपको बताया जा रहा है। उत्तर है कोलंबिया विश्वविद्यालय न्यूयॉर्क अमेरिका भेजा गया था। इनके महाराज जो थे वो इनको पढ़ने के लिए कोलंबिया विश्वविद्यालय न्यूयॉर्क में भेजे थे। तो गाइस आज के लिए इतना ही, नेक्स्ट video में।